नमस्कार दोस्तों, वैदिक मैथमेटिक्स के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जिस ट्रिक को मैं आपको बताने वाला हूं उसको आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप nineteen, twenty nine, fifty one, sixty seven इस तरीके के नंबर्स का SQUARE ROOT केवल दो सेकंड के अंदर अंदर निकाल पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो मेरी आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। चलिए सबसे पहले मैं आपको टेन का SQUARE ROOT निकाल कर दिखाता हूँ। तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि टेन के थोड़े पहले ऐसा कौन सा नंबर है जिसका SQUARE ROOT हमें पता है। तो आप मुझसे कहेंगे टेन के पहले आता है नाइन और नाइन का SQUARE ROOT हम सब जानते हैं थ्री होता है, राइट। तो आप क्या करेंगे, आप इस नंबर टेन को थ्री से डिवाइड कर देंगे तो हमें मिलेगा three point three three, right. इस थ्री पॉइंट थ्री थ्री में हम थ्री को ऐड कर देंगे और टू से डिवाइड कर देंगे। बस आपको बस इतना ही करना है और आपका SQUARE ROOT निकल जाएगा। आप देखेंगे कि जब हम थ्री पॉइंट थ्री थ्री में थ्री को ऐड करवाएंगे तो आएगा सिक्स पॉइंट थ्री थ्री और जब हम इसको टू से डिवाइड करवाएंगे तो हमें मिलेगा थ्री पॉइंट वन सिक्स और यही होता है टेन का SQUARE ROOT. आप चेक कर सकते हैं, मुश्किल से दो सेकंड लगेंगे जब आप खुद इस कैलकुलेशन को करेंगे। मुझे समझाते हुए ज़्यादा टाइम लग सकता है, लेकिन जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे कि दो या तीन सेकंड के अंदर अंदर आप इसका SQUARE ROOT निकाल पा रहे हैं। चलिए मैं आपको एक और Example से समझाता हूँ। मान लीजिए इस बार हमें सिक्सटी सेवन का SQUARE ROOT निकालना है, तो आप मुझे बताइए कि सिक्सटी सेवन के थोड़ा पहले ऐसा कौन सा नंबर है जिसका SQUARE ROOT हमें पता है। तो आप कहेंगे सिक्सटी सेवन के पहले आता है सिक्सटी फोर और सिक्सटी फोर का SQUARE ROOT हम सब जानते हैं एट होता है, राइट। तो आप क्या करेंगे, आप इस नंबर सिक्सटी सेवन को एट से डिवाइड कराएंगे तो हमें मिलेगा eight point three seven five. इस eight point three seven five में हम एट को ऐड करेंगे और इसको टू से डिवाइड करेंगे। Eight point three seven five में जब हम एट को ऐड कराएंगे तो आएगा sixteen point three seven five और इसको टू से डिवाइड करने के बाद हमें मिलेगा एट पॉइंट वन एट। बस यही होता है सिक्सटी सेवन का SQUARE ROOT. मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी लोगों को हमारा ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूँ जिनके आंसर आप इसी ट्रिक का यूज़ करके निकालेंगे और कमेंट बॉक्स में हमें अपने अपने आंसर बताएंगे। अगर आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक करके हमें अपना फीडबैक दे सकते हैं। Thank you for watching.